Welcome friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल में Jahan Chah Waha Rah. आज हम chapter six major landforms of the earth पढ़ेंगे NCERT Class 6 Geography की। तो शुरुआत करते हैं। The surface of the earth is not same everywhere. इसका मतलब जो हमारा ऊपरी पता है धरती का वो हर जगह सेम नहीं है। जैसा कि हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि लिथोस्फीयर जो होता है वो जमीन का होता है, वो कहीं रग्ड है तो कहीं फ्लैट है। ये दो कारण से है, पहला इंटरनल प्रोसेस और दूसरा एक्सटर्नल प्रोसेस। इंटरनल प्रोसेस के कारण कई कई जगह अपलिफ्टमेंट हुआ है, जिसके कारण माउंटेन, हिल्स, प्लेटू ये सब बने हैं, और कहीं कहीं सिंकिंग हुआ है जहाँ के कारण सी बने हैं, सी, ओशंस ये सब। अब यहाँ अगर हम did you know column पर फोकस करें तो यहाँ दिया हुआ है कि हिल होता है जो भी आसपास के एरिया से ऊंचा जगह होता है उसे हम हिल कहते हैं, अगर वो 600 मीटर तक का होता है। अगर वो 600 मीटर से भी बड़ा हो और उसका समिट छोटा हो, इसका मतलब चोटी छोटा हो और नीचे बेस ब्रॉड हो, तो वो एक माउंटेन कहलाता है। यह इसके बारे में आगे डिटेल से पढ़ेंगे। तो अगर हम आगे बढ़े तो एक्सटर्नल प्रोसेस का बात करें तो एक्सटर्नल प्रोसेस में भी दो काम होता है। पहला वियरिंग डाउन यानी कि टूटना या कटना, कटाव, और दूसरा रीबिल्डिंग यानी कि जुड़ना। जो वियरिंग अवे होता है उसे हम इरोजन कहते हैं, और जिसके कारण रीबिल्ट होता है या फिर धरती और ऊंचा होता है इसे डिपोजिशन कहते हैं, यानी कि इस पर डिपोजिट हो जाता है। मेनली यह तीन कारण से होता है, रनिंग वाटर यानी चलता हुआ पानी, बर्फ और तेज हवा यानी कि wind. Running water, ice and wind. Basically हम लोग तीन लैंडफॉर्म के ग्रुप को आज पढ़ने जा रहे हैं और तीन सबसे इंपॉर्टेंट ब्रॉडली हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, माउंटेन, प्लेटू एंड प्लेन्स। सबसे पहले हम लोग माउंटेन देखते हैं। Mountain is any natural elevation of the earth surface. The mountains may have a small summit and a broad base. जैसा कि मैंने पहले भी बोला था, माउंटेन का चोटी काफी छोटा होता है और पतला और नुकीला होता है, जैसा कि आप लोग फिगर में देख भी सकते हैं, फिगर 6.2 में। और बेस काफी चौड़ा है यानी ब्रॉड है। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो ग्लेशियर्स। ग्लेशियर्स क्या होते हैं? रिवर ऑफ आइस। ये जमे होते हैं हमेशा और गर्मी के मौसम में जब ये पिघलते हैं तो नदियां इन्हीं से बहती हैं। अगर आगे हम बात करें तो माउंटेन रेंज एक लाइन में अरेंज होते हैं जिसे हम रेंज कहते हैं। माउंटेन जिस लाइन में अरेंज होते हैं उसे ही हम रेंज कहते हैं। अगर कुछ सबसे नामी माउंटेन रेंज की बात करें दुनिया भर में तो हिमालय, अल्प और एंडीज। हिमालय एशिया में है, अल्प यूरोप में, और एंडीज माउंटेन रेंज जो कि सबसे लंबी पर्वतमाला है वो साउथ अमेरिका में है।
यहाँ हम अगर पढ़े तो मोना किया के बारे में दिया है, जो कि एक अंडर सी माउंटेन है। यह माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा है, मगर मगर क्योंकि ये माउंट पैसिफिक ओशन के अंदर है इसलिए ये काफी नीचे दिख, दिखाई पड़ता है। असल में इसका हाइट 10,205 मीटर है, जो कि माउंट एवरेस्ट से भी दो दो हजार मीटर ऊंचा है। अगर हम माउंटेन के टाइप का बात करें तो तीन तरह में बांटा गया है, फोल्ड, ब्लॉक और वोल्केनिक। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं हिमालय और अल्प जो है यह युवा फोल्ड माउंटेन है, ये काफी यंग माउंटेन है, जबकि अरावली जो है वो एक ओल्ड फोल्ड माउंटेन है। और जैसे जैसे पर्वतमाला पुरानी होती है तो उसमें इरोजन भी ज्यादा होता है और वर्न डाउन हो जाने के कारण या फिर कटाव हो जाने के कारण उसका हाइट थोड़ा कम हो जाता है। अगर दुनिया भर में देखें तो अपलाचेन नॉर्थ अमेरिका में और यूराल माउंटेन जो यूरोप को एशिया से जोड़ता है, यह भी एक फोल्ड माउंटेन है। फोल्ड माउंटेन के लिए आप इस फिगर पे ध्यान दे सकते हैं 6.2 में कि कैसे फोल्ड होता है और दो तरफ का कॉन्टिनेंट जब जुड़ता है तो फोल्ड माउंटेन बनता है, जैसे कि इस ये स्टूडेंट कर भी रही है। नेक्स्ट है ब्लॉक माउंटेन। ब्लॉक माउंटेन एक ऊंचा और एक नीचा पार्ट हो जाता है, जैसा कि फिगर 6.3 में दिखाया है। ऊंचे पार्ट को हम होस्ट कहते हैं, H O R S T S, और नीचे वाले पार्ट को graben, G R A B E N. तो होस्ट्स एंड ग्रैबन, यह दो पार्ट होते हैं ऊंचे और नीचे। और ब्लॉक माउंटेन के एग्जाम्पल है राइन वैली जर्मनी में और वोसेजे माउंटेन, ये दोनों ही यूरोप में है। अगर हम वॉल्केनिक माउंटेन की बात करें तो नाम से ही क्लियर है कि ये वोल्केनो, एक्टिव वोल्केनो या फिर वोल्केनो एक्टिविटी के कारण जो माउंटेन फॉर्म होते हैं। माउंट किलिमंजारो जो कि अफ्रीका में है और माउंट फुजियामा जो कि जापान में है, वो ऐसे माउंटेन्स के एग्जाम्पल हैं। माउंटेन्स को store store house of water भी कहते हैं और काफी ग्लेशियर्स इनमें से उभरती हैं। अगर हम आगे बात करें तो काफी रिवर वैली और टेरेसेज जो है वो काफी कल्टीवेशन फ्रेंडली होते हैं और कई तरह के फ्लोरा और फोना, फ्लोरा यानी कि एनिमल, फ्लोरा यानी कि प्लांट्स और फोना यानी कि एनिमल डाइवर्सिटी पाई जाती है माउंटेन्स में। इन सब के अलावा माउंटेन जो है वो एक आइडियलिक साइट भी प्रोवाइड करता है टूरिस्ट के लिए, और क्योंकि इसका सीनिक ब्यूटी ही कुछ ऐसा होता है जिसके कारण इसका टूरिज्म काफी हाई होता है और कई तरह के sports like paragliding, hang gliding, river rafting, skiing, ये सब भी काफी पॉपुलर हैं। अगर हम आगे बात करें, यहाँ पर आप फिगर 6.4 में देख भी सकते हैं वोल्केनिक माउंटेन्स को डिटेल में समझाया गया है लावा बॉम्ब्स के तरफ।
अगर आगे हम बात करें प्लेटू के, तो प्लेटू एक एलिवेटेड फ्लैट लैंड है जो कि एक फ्लैट टॉप टेबल लैंड है और आसपास के एरिया से ऊंचा होता है। यह 6000 मीटर तक का हो सकता है। दुनिया का सबसे ऊंचा प्लेटू तिब्बतियन प्लेटू है जो कि हम लोगों के इंडिया के नॉर्थ में सिचुएटेड है, चाइना में। अगर हम बात करें और प्लेटू की, तो भारत में डेक्कन प्लेटू है जो कि पूरा साउथ इंडिया कवर करता है, और ईस्ट अफ्रीकन प्लेटू जो कि केन्या, तंजानिया और युगांडा तीनों को कवर करता है, और वेस्टर्न प्लेटू ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ये सब काफी नामी है। प्लेटू का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस है उनके मिनरल्स, ये मिनरल रिच होते हैं, और अफ्रीकन प्लेटू गोल्ड और डायमंड माइनिंग के लिए काफी पॉपुलर है। भारत में आयरन, कोल और मैंगनीज के काफी भंडार छोटा नागपुर प्लेटू में पाए जाते हैं जो कि झारखंड के, झारखंड और ईस्टर्न इंडिया में फैला हुआ है। अगर हम बाकी बात करें तो काफी, काफी रिवर फॉल्स भी होते हैं प्लेटू में, जैसे हुंदरू फॉल छोटा नागपुर प्लेटू में जो कि सुबर्णरेखा नदी पर सिचुएटेड है, और जॉग फॉल्स कर्नाटका में कुछ एग्जांपल्स हैं। और लावा प्लेटू जो होते हैं वो काली मिट्टी में, काली मिट्टी पाई जाती है जो कि काफी फर्टाइल होती है। अगर हम प्लेन्स की बात करें तो ये large stretch of flat land होती है, यहाँ रहना काफी आसान होता है और काफी इंडस्ट्रीज और काफी थिकली पॉपुलेटेड होते हैं, और क्योंकि ये काफी फर्टाइल भी होते हैं इसलिए ये काफी थिकली पॉपुलेटेड होते हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स और यांगजे जो कि दुनिया की तीसरी सबसे लंबी नदी है वो चाइना में, वो भी प्लेन बनाती है, और ये काफी हाईली प्रोडक्टिव होते हैं इसलिए एग्रीकल्चरल एक्टिविटी काफी ज्यादा होती है। इंडिया में गैंगेटिक प्लेन, यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल की पॉपुलेशन इसलिए काफी ज्यादा है। अगर हम आगे बात करें लैंडफॉर्म्स एंड द पीपल, तो लैंडफॉर्म्स का काफी गहरा नाता है वहां के रहने, रहने वाले लोगों से। अगर हम बात करें काफी तरह के earthquake, volcanic eruption, storms, flood जो होते हैं वो काफी डिस्ट्रक्शन कर सकते हैं, जो जिसके कारण लाइफ और प्रॉपर्टी का काफी नुकसान होता है। मगर अगर हम आसपास अवेयरनेस फैलाएं तो इन रिस्क को लो कर सकते हैं। भा-, भारत सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन भी चलाया है जो कि साफ सफाई पर फोकस करता है और काफी तरह से हेल्प हो रहा है, जिसके कारण साफ पानी और साफ हवा और हाइजीनिक सराउंडिंग हमारे देश में उभर रहा है। एट लास्ट, लास्ट लाइन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। It is our duty to leave the earth a better place for future generations as well. यह हमारी ड्यूटी है कि हम अर्थ को का ज्यादा दोहन ना करें और पॉल्यूट ना करें रिवर्स को, सीज को और एयर को, ताकि आने वाली जनरेशन्स भी स्वच्छ हवा और पानी में जी सके। इस चैप्टर में ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर था। अगर हम बात करें एक्सरसाइजेज के तो आई होप आप उन्हें सॉल्व कर ही लेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। And must subscribe the channel, like the video and share it with your friends as much as possible. Thank you, thank you very much.